माता सीता का हाथ जोड़े खड़े एक सौ दस फीट ऊंची हनुमान जी की मूर्ति माता सीता का अनुनय विनय करते हुए कि हे माँ, तुम धरती में मत समाओ, तुम धरती में मत जाओ, अभी और आपको इस दुनिया में रहना है। लेकिन फिर भी माता ने किसी की बातों का न ध्यान देते हुए इसी स्थान पर अपने आप को धरती में समाहित कर लिया। जी हाँ दोस्तों, आज मैं आप लोगों को एक ऐसे स्थान का दर्शन कराने जा रहा हूँ जिस स्थान पर माता सीता ने अपने आप को धरती में समाहित कर लिया था। यह स्थान वाराणसी से इलाहाबाद वाली रूट पर जंगीगंज नामक स्थान से चौदह किलोमीटर दूर है। आप सभी भी यहाँ पर इस पवित्र स्थान पर आ सकते हैं। इस स्थान का माहौल इतना सुंदर है कि आप देखते ही मंत्रमुग्ध हो जाएंगे। यहाँ पर ठहरने के लिए बहुत ही सुंदर होटल भी बने हुए हैं। तो आज मैं आप लोगों को माता के दर्शन कराऊंगा और वह स्थान भी दिखाऊंगा जहां माता सीता ने अपने आप को धरती में समाहित कर लिया था। आपको पूरे प्रमाण के साथ दिखाया जाएगा कि माता सीता ने किस तरह से अपने आप को धरती में समाहित कर लिया था। मंदिर में प्रवेश करते ही बड़ा ही सुंदर और बड़ा ही प्यारा मंदिर दिखाई देता है। इतना सुंदर ढंग से बनाया गया मंदिर देखते ही सभी लोग मंत्रमुग्ध हो जाते हैं। माता सीता की मूर्ति सबसे ऊपर लगी हुई है, जो चमकदार और शीशे से नक्काशी की गई है। और यहाँ पर चारों तरफ आप देख सकते हैं Ramayan की कहानियाँ उकेरी गई हैं। यहाँ पर रोज़ बहुत से लोग देखने के लिए, माता के दर्शन करने के लिए आते हैं और यहाँ पर Ramayan की जो कथाएं उकेरी गई हैं उसे आप देख कर भी समझ सकते हैं। बड़ा ही सुंदर गुंबद और माता का मंदिर है ये। और चारों तरफ का नज़ारा तो इतना प्यारा है कि आप देखते ही देखते रह जाएंगे। आप सभी यहाँ पर ज़रूर आएं और यहाँ माता के दर्शन करें। और मैं आपको वो साक्षात जगह दिखाऊंगा जहाँ पर माता ने अपने आप को धरती में समाहित कर लिया था। ये मंदिर बड़े ही सुंदर माहौल में प्राकृतिक रूप में स्थित है, जहाँ पर एक आर्टिफिशियल लेक भी बनाया गया है और यहाँ पर चारों तरफ का नज़ारा देखने लायक है। मंदिर के चारों तरफ जल भरा हुआ है और ये आर्टिफिशियल लेक में नावें भी चलती हैं।
और ये मंदिर देखने में बहुत ही प्यारा लगता है। चारों तरफ सुंदरता ही सुंदरता दिखाई देती है। मंदिर की दीवारों पर पेंटिंग, सुंदर पेंटिंग्स दिखाए गए हैं। जैसे ये पेंटिंग रावण की है जो माता सीता को हर के अपने रथ पर ले जा रहा था। और अब हम नीचे की ओर प्रस्थान करेंगे और ये पेंटिंग है तब भगवान राम ने सबसे पहली बार अशोक वाटिका में सीता जी को देखा था। बड़ा ही सुंदर पेंटिंग बनाया गया है ये थ्री डी पेंटिंग। अब हम लोग उस स्थान पर चलेंगे जहाँ पर नीचे माता सीता ने अपने आप को धरती में समाहित कर लिया था। sita samahit sthal की ओर हम लोग प्रस्थान कर रहे हैं और ये स्थान नीचे है, मंदिर के अंडरग्राउंड पोर्शन पर है। तो धीरे धीरे हम लोग सीढ़ियाँ उतरते हुए और नीचे की ओर चलेंगे और देखेंगे कि माता सीता के समाहित स्थल की क्या सुंदरता है। आप देखते ही रह जाएंगे उस सुंदरता को और इस मंदिर की सुंदरता को भी देखते रह जाएंगे। तो मैं चाहूँगा कि आप ज़रूर एक बार यहाँ पर पधारें ताकि माता सीता के दर्शन कर पाएँ। और अब हम लोग मंदिर के अंदर प्रवेश करेंगे। यहाँ पर चारों तरफ शांति ही शांति दिखाई देती है। ये है माता सीता की मूर्ति, जहाँ पर माता सीता ने अपने आप को धरती में समाहित कर लिया था। माता सीता यहीं से धरती फट गई और धरती में चली गई हमेशा हमेशा के लिए, अपने बेटे लव और कुश को छोड़कर हमेशा के लिए धरती में चली गई। सफ़ेद संगमरमर से बनी मूर्ति इतनी प्यारी लगती है कि आप देखते ही रह जाएंगे। माता सीता लाल रंग की के गजरे गजरा पहनी हुई हैं फूल की, और सफ़ेद साड़ी और सफ़ेद पूरा सफ़ेद सफ़ेद दिखाई देता है। बड़ा ही सुंदर मूर्ति के पीछे बहुत ही सुंदर नक्काशी की गई है। ये वही स्थान है जो फूल जहाँ पर माता सीता अपने आप को धरती में समाहित कर ली थी। यहाँ पूरा कोशिश किया गया है कि दिखाया जाए कि किस तरह से माँ धरती के अंदर गई थी। आप यहाँ पर देखते ही रह जाएंगे माता सीता की सुंदरता। अब मैं वो स्थान आपको कुछ देर में दिखाने वाला हूँ जिस स्थान पर आप निश्चित रूप से देख करके मंत्रमुग्ध रह जाएंगे और वो स्थान दिखाया जाएगा आपको कि यहाँ पर मंदिर बनने से पहले क्या दृश्य था। मैं आपको छोटा सा वीडियो में ही पार्ट में दिखाऊंगा।
ये मंदिर के पीछे वाला भाग है जहाँ पर आप देख सकते हैं सुंदर नज़ारा है। शाम के समय जब फव्वारे चलते हैं तो बड़ा ही प्यारा नज़ारा होता है। अब वो नज़ारा देखिए जब यहाँ मंदिर नहीं बना था। माता का वो स्थान यहाँ पर अभी भी है। यहाँ इस फोटो में देख सकते हैं जिसमें धरती फट गई और माता अंदर चली गई। यहाँ पर ठहरने और रहने के लिए उत्तम व्यवस्था है। यहाँ पर आप आराम से आकर के किसी भी स्तर के हों, आप शाकाहारी भोजन और बिना लहसुन प्याज के भोजन को प्राप्त कर सकते हैं। इस कैंपस में रहने का आनंद ही कुछ और है। और ये वीडियो अगर पसंद आए आपको तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और शेयर भी कीजिएगा।